आइए दोस्तों, उम्मीद है आप सब अभी बढ़िया ही होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो आप आंखों से देख सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप यहाँ पर वीडियो के यहाँ पर आप क्या कीजिए, क्लिक कीजिए। यहाँ पर वीडियो के क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप खुद ब खुद समझ जाइएगा कि हम आखिर आपको कह क्या रहे हैं, ठीक है। तो बारी बारी से इसे समझते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम समझते हैं ऋणात्मक संख्या। आखिर ये ऋणात्मक संख्या होता क्या है और इसके बाद मैं बारी बारी से सबको चर्चा करूँगा, तो देखते रहिए आगे आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप देखते रहिए, सबसे पहले आखिर आपको दिख क्या रहा है। अगर आप आसानी से देखेंगे तो आपको मिल क्या रहा है, ऋणात्मक संख्या। जी हाँ, ऋणात्मक संख्या। इसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो नेगेटिव नंबर्स यहाँ पर होता है। तो मेरे प्यारे साथियों, ऋणात्मक संख्या हम किसको कहते हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आंसर में लिख क्या रखा है कि ऋण, ऋण यानी घटा वाला चिन्ह, ठीक है। तो ऋण यानी देख सकते हैं घटा वाला चिन्ह लगा होता है जो शून्य से छोटा होता है। जो हमारे ये सब चीज़ों का आप उपयोग करते हैं यानी ऋण का उपयोग करते हैं, तो ये क्या है, शून्य से छोटा होता है। क्या होता है, जीरो से छोटा होता है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, या दुनिया की कोई भी संख्या जैसे माइनस अस्सी ले लेते हैं या माइनस हम सौ ले लेते हैं, यानी वो माइनस में ही होना चाहिए, यानी घटा में ही होना चाहिए। तो ऐसे संख्या को हम क्या कहते हैं, ऋणात्मक संख्या। और ये सब जो संख्या है ना, ये सब जीरो से छोटा होते हैं। जी हाँ, शून्य से छोटा होते हैं। तो क्या आपको ऋणात्मक संख्या आ गई? अगर आपको आ गया हो तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे देखिए, आगे अब क्या-क्या चीज़ें हम सीखने वाले हैं। तो आगे हमारा आ जाता है धनात्मक संख्या। आखिर ये धनात्मक संख्या होता क्या है? इसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो पॉजिटिव नंबर्स। तो पॉजिटिव नंबर्स ये आखिर है क्या? तो यहाँ पर परिभाषा में देख सकते हैं आखिर यह है क्या। तो जिस संख्या के आगे धन यानी प्लस, जी हाँ धन यानी प्लस का चिन्ह लगा होता है या नहीं भी लगा हो तो उसे हम क्या कहते हैं, धनात्मक संख्या यानी पॉजिटिव नंबर्स कहते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, तो जैसे मैं आपको दिख रहा होगा प्लस में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, जाते जाते अनंत तक। अब अनंत तक कहने का मतलब ये कि आप जहाँ तक ले जाएंगे वहाँ तक जाएगा, यानी कि इसका अंत ही नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर धनात्मक संख्या में परिभाषा में क्या कह रहा है कि जिस संख्या के आगे धन का चिन्ह हो या और नहीं भी हो तो उसे हम क्या कहेंगे, धनात्मक संख्या कहेंगे। जैसे अगर आपसे पूछ दिया जाए यहाँ पर आप बताइए कि ये हमारा जो पचास ये क्या है, धनात्मक संख्या है? जी हाँ, ये धनात्मक संख्या है, क्योंकि इसके आगे प्लस का चिन्ह नहीं लगा हुआ है, फिर भी ये क्या है, धनात्मक संख्या है। ठीक है, तो आपको इस तरह से पहचाननी है, ये आपको धनात्मक संख्या है। और जैसे ही इसमें आगे माइनस यानी घटा का चिन्ह लग जाता है तो ये आपको ऋणात्मक संख्या है। जी हाँ, ये क्या है, ऋणात्मक संख्या है। लेकिन जैसे ही यहाँ पर ये केवल और केवल पचास है तो ये आपका धनात्मक संख्या है। यहाँ पर प्लस लिखने की ज़रूरत अभी नहीं है। तो आपको धनात्मक संख्या आ गई होगी, यानी इंग्लिश में कहें तो पॉजिटिव नंबर्स आपको आ गई होगी। तो बढ़ते हैं आगे की ओर और समझते हैं आगे की चीज़ें। तो यहाँ पर अब हमारा आ जाता है पूर्णांक। जी हाँ, अब हमारा आ जाता है पूर्णांक। तो अब ये पूर्णांक क्या है, तो यहाँ पर आप देखिए पूर्णांक, पूर्णांक का हमारा जो इंग्लिश आ जाता है वो आ जाता है इंटीजर्स। तो इंटीजर्स आखिर है क्या, तो आप परिभाषा में देखकर समझ सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ऋणात्मक संख्या, मैंने आपको अभी भी बताया है ऋणात्मक संख्या और तथा धनात्मक संख्या, तो अभी भी मैंने भी बताया धनात्मक संख्या। साथ ही शून्य, शून्य यानी जीरो, जीरो के संग्रह, संग्रह यानी कह सकते हैं समूह को हम क्या कहते हैं, पूर्णांक कहते हैं। यानी मेरे प्यारे साथियों, जहां आपको दिख जाए माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस छः, माइनस आठ, माइनस नौ, माइनस पचास, माइनस सौ, माइनस करोड़, कुछ भी रहे माइनस में, तथा साथ ही उसमें जीरो होना चाहिए। और इसके साथ साथ प्लस में आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इसके जगह पर और भी चीज़ें जैसे आप ले सकते हैं पच्चीस, अट्ठाईस, तीस, कुछ भी। तो मेरे प्यारे साथियों, आप परिभाषा में भी देखकर समझ सकते हैं कि ऋणात्मक तथा यहाँ पर और क्लियर हम करते हैं ताकि आपको बहुत ही आसानी से समझ आ जाए। तो यहाँ पर देखिए ऋणात्मक संख्या, यानी आपको मैं समझा कह रहा हूँ ऋणात्मक संख्या, तो ज़रा सा इसका साइज हम छोटा करते हैं, आप वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए। यहाँ पर ऋणात्मक संख्या है, तो ऋणात्मक संख्या है तो आपको ऋणात्मक संख्या पता है कि माइनस जिसके आगे लगा होगा वो क्या है, ऋणात्मक संख्या। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऋणात्मक संख्या ये सब है, और धनात्मक संख्या तो यहाँ पर धनात्मक संख्या ये सब है। तो ये सब धनात्मक है और ये सब ऋणात्मक है, और साथ ही शून्य, तो साथ ही यहाँ पर शून्य है कि नहीं, यहाँ पर जीरो है। तो ये सब का समूह, ये सब का संग्रह ही आपका कहलाता है पूर्णांक। तो आपको पूर्णांक आई कि नहीं आई, अगर आपको आ गया हो तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अगर आपको आ गया हो तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की चीज़ें। तो यहाँ पर हमारा आ जाता है आगे की चीज़ें, वो क्या है, धनात्मक पूर्णांक। क्या है धनात्मक पूर्णांक, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। धनात्मक पूर्णांक हम किसको कहेंगे, तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं।
यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इन्फिनिट। इन्फिनिट कहने का मतलब अनंत तक, यानी आप जहाँ तक ले जाएंगे वहाँ तक, इसका अंत ही नहीं होगा। तो धनात्मक पूर्णांक हम इसको ही कहते हैं, धनात्मक पूर्णांक इसको ही कहते हैं जिसके आगे प्लस लगा होता है, ठीक है। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं। चलिए, और यहाँ पर मैंने आपको धनात्मक संख्या भी बताया है, लेकिन हाँ ये आपको धनात्मक क्या है, पूर्णांक भी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक। तो ऋणात्मक पूर्णांक जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऋणात्मक पूर्णांक जिसे हम नेगेटिव इंटीजर्स कहते हैं इंग्लिश में। तो यहाँ पर इसका एग्जाम्पल क्या है वो देख सकते हैं। एग्जाम्पल में आपको आसानी से दिख पड़ रहा होगा, माइनस एक, माइनस दो, minus three, minus four, minus five, minus six, ये सब चीज़ें आपको आसानी से दिख रहे हैं। यही सब क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि माइनस एक और माइनस माइनस दो, ये सब क्या है, तो ये सब ऋणात्मक पूर्णांक है, या हम इसको कहें तो ऋणात्मक संख्या है, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि जीरो, आखिर ये जीरो क्या है, तो मेरे प्यारे भाई जीरो जो है ना, ना ऋणात्मक पूर्णांक है और ना ही धनात्मक पूर्णांक है, वो केवल और केवल क्या है, पूर्णांक है। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं। तो अगर आपको ये चीज़ें आ गई हो तो आगे की हम बातों को समझते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो आगे की बातें में हमारा जो आ जाता है वो आ जाता है योज्य प्रतिलोम। जी हाँ, आगे की बातें में हमारा आ जाता है योज्य प्रतिलोम। तो इसको कैसे समझना है, तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देखेंगे तो बारह लिखा हुआ है, यहाँ पर पंद्रह लिखा हुआ है और इसके साथ साथ छत्तीस और इसके साथ साथ अस्सी लिखा हुआ है। तो योज्य प्रतिलोम में होता क्या है, यानी उल्टा होता है किसी भी चीज़ का। जैसे बारह का उल्टा क्या हो जाएगा, तो बारह का उल्टा आपका हो जाएगा माइनस बारह, जी हाँ। और पंद्रह का हो जाएगा, यहाँ पर साइज़ को और भी हम छोटा करते हैं, तो यहाँ पर पंद्रह का अगर हम योज्य प्रतिलोम लिखें तो पंद्रह क्या प्लस में है, तो यहाँ पर पंद्रह माइनस में हो जाएगा, और छत्तीस प्लस में है तो माइनस यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा, और अस्सी भी प्लस में है तो माइनस यहाँ पर अस्सी हो जाएगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात तो ये है कि अगर यही चीज़ जैसे बारह माइनस में दिया हुआ है तो इसका योज्य प्रतिलोम आपका क्या हो जाता है, तो माइनस दिया हुआ है तो आप इसको सीधा से लिख सकते हैं प्लस बारह, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं, यानी कोई भी चीज़ आपको जैसे यहाँ पर पचास है, ठीक है, तो यहाँ पर पचास है तो पचास का योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा माइनस पचास। लेकिन वही आपको यहाँ पर दिया रहे, वही आपको माइनस अगर पचास दिया रहे तो आपका योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, यहाँ पर पचास हो जाएगा। तो आप इस तरह से इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको थोड़ा चीज़ भी कुछ सीख मिला हो तो मेरे प्यारे भाई आज के इस वीडियो में इतना ही। बने रहें, जुड़े रहें, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिए, और कुछ मुझे देना चाहते हैं तो यार एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर इसके बाद देखिए आगे मैं क्या करता हूँ।